जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो income under the head of the salary ये आपका दूसरा लेक्चर है और दूसरे लेक्चर को हम स्टार्ट करें उससे पहले अगर हम अपने पहले लेक्चर की बात करें बेटा, तो पहले लेक्चर में मैंने आपको सैलरी से रिलेटेड कुछ बेसिक पॉइंट समझाए थे, जिनमें आपको ये मैंने बताया था कि सेक्शन 15, 16, 17 ये आपका सैलरी से रिलेटेड है। बाकी 22 टू 27 ये आपका हाउस प्रॉपर्टी, 28 टू 44 ये आपका बिजनेस प्रोफेशन, कैपिटल गेन की बात करेंगे तो 45 टू 55 एंड 56 टू 59 ये आपका अदर सोर्स होगा। तो ये बेसिक चीज़ें कुछ मैंने आपको बताई थी, साथ ही साथ ही साथ मैंने आपको सैलरी क्या होती है इसके बारे में बताया था, या important rule regarding the salary ये आपको मैंने वन बाई वन सारा का सारा क्या कर दिया था, एक्सप्लेन कर दिया था। आपको मैंने कैलकुलेशन भी सिखाई थी कि जैसे सैलरी का जो आपका एरिया होता है, यानी जो आपका इंक्रीमेंट होता है, उसमें हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने ग्रेड के माध्यम से सैलरी को कैलकुलेट करना सीख लिया था। तो आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले बेटा जी, आज की क्लास में हमारा जो सबसे पहला हेडिंग है वो है आपका computation of the taxable salary. जरा सभी लोग हेडिंग डाल दीजिए, कंप्यूटे, computation of the taxable salary, ठीक है। देखो, जब आप computation of the taxable salary की बात करते हो, यानी हमें सैलरी को क्या करना है बेटा, कैलकुलेट करना है। सैलरी को हमें क्या करना है, कंप्यूट करना है। तो कैसे सर कंप्यूट करेंगे, इसका कोई ना कोई हमारे पास फॉर्मेट होना चाहिए, या कोई ना कोई हमारे पास एक आ, क्या कहते हैं बेसिक चीज़ें होनी चाहिए जिससे हम अपना टैक्सेबल सैलरी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हम आपको आज फॉर्मेट बताएंगे कि आपका टैक्सेबल सैलरी कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो हेडिंग सबने डाल दिया कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल सैलरी। तो देखो, सबसे पहले आपका क्या रहेगा बेटा, बेसिक सैलरी। आपका सबसे पहले क्या रहेगा, बेसिक सैलरी। सर ये बेसिक सैलरी क्या होती है, अभी हम आपको कुछ देर बाद इसको क्या करेंगे, बताएंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, basic salary. Sir basic salary के अलावा आपका क्या रहेगा, बेसिक सैलरी के अलावा बेटा अगर मान लीजिए कोई बोनस है तो वो भी आपका क्या हो जाएगा, इसमें जुड़ जाएगा। बोनस के अलावा अगर कोई कमीशन है तो वो कमीशन भी हम इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे। कमीशन भी क्या करेंगे हम, जोड़ देंगे। सर और क्या क्या हमें मिल सकता है एम्प्लॉयर के द्वारा, देखो ये सारा का सारा कंपनसेशन आपको दिया जा रहा है किसके द्वारा, एम्प्लॉयर के द्वारा आपको पे किया जा रहा है। चाहे वो आपका बेसिक सैलरी हो, चाहे वो आपका बोनस हो, चाहे वो आपका कमीशन हो, या चाहे आपका एरियर ऑफ सैलरी हो। अब देखिए एरियर ऑफ सैलरी क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि आपको 2-3 महीने की सैलरी नहीं मिली है।
या दो तीन महीने की सैलरी आपको आधी आधी मिल के आ रही थी, तो जो बकाया हुआ धनराशि है उसी को हम क्या कहते हैं आपका एरियर ऑफ सैलरी, यानी पिछले वर्ष की या पिछले महीने की बकाया सैलरी को ही हम लोग क्या कहते हैं आपका एरियर ऑफ द सैलरी कहते हैं। बात क्लियर हो गई बेटा। एरियर ऑफ सैलरी के साथ साथ मान लीजिए आपको कोई भी डियरनेस अलाउंसेस मिल रहा है, सर ये डियरनेस अलाउंसेस क्या होता है, अभी इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। इसको हिंदी में कहा जाता है महंगाई भत्ता। क्या कहा जाता है भाई? महंगाई भत्ता। तो अगर कोई डियरनेस अलाउंसेस है तो वो भी इसमें हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। साथ ही साथ आपका सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस, ठीक है, क्या होता है बोलिए मेरे साथ, सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। सर ये क्या होता है? जैसे क्या होता है कि हम लोग किसी ऐसी एरिया में रह रहे हैं जो बड़ी कॉस्टली है, या ऐसी एरिया में रह रहे हैं जहाँ पे रिसोर्सेज बिल्कुल नहीं है, ठीक है, बहुत से ऐसे एरिया होते हैं, तो वहाँ पे एम्प्लॉयर के द्वारा हमें कंपनसेशन दिया जाता है जिसका नाम क्या है, सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस होता है। मतलब शहर में रहने के लिए अगर हमें कोई भत्ता मिल रहा है तो वो आपका क्या कहलाएगा, सिटी कंपनसेटरी अलाउंस कहलाएगा। फिर उसके बाद all taxable allowances, all taxable allowances. अब देखिए एक शब्द यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अलाउंसेस, ये अलाउंसेस है क्या बेटा? अलाउंसेस को हम लोग भत्ता कहते हैं। अलाउंसेस को हम लोग क्या कहते हैं, भत्ता। और भत्ते में से दो भत्ते का एग्जाम्पल अभी अभी आपने देखा, जिसमें सबसे पहला आपने नाम देखा डियरनेस अलाउंसेस और दूसरा क्या है आपका सिटी कंपनसेटरी अलाउंसेस। सर ये आपका अलाउंसेस होता क्या है? जैसे क्या होता है कि बेसिक सैलरी को छोड़कर, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोला मैंने, बेसिक सैलरी को छोड़कर अगर एम्प्लॉयर कुछ भी आपको नगद दे रहा है, क्या बोला मैंने, बेसिक सैलरी को छोड़कर अगर एम्प्लॉयर कुछ भी नगद दे रहा है, क्या नगद, कैश, तो उसी को हम कहते हैं भत्ता। उसी को क्या कहते हैं बेटा, भत्ता। अभी इसके बारे में चर्चा हम आगे करेंगे, इसके बारे में क्या करेंगे हम चर्चा करेंगे। तो ये हो गया हमारा ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस। फिर उसके बाद आपका ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस के बाद टैक्सेबल परक्यूजिट। क्या बोला बेटा मैंने, टैक्सेबल परक्यूजिट। सर ये परक्यूजिट क्या होता है बेटा? परक्यूजिट को हिंदी में कहा जाता है आपका अनुलाभ कहा जाता है। क्या कहा जाता है, अनुलाभ। जैसे होता क्या है बेटा कि अभी तो मैंने आपको कहा कि आपको नगद में पैसा मिल रहा है, लेकिन कुछ एम्प्लॉयर होते हैं वो आपको नगद में भुगतान नहीं करते बल्कि आपको सुख सुविधा दे देते हैं, आपके आने जाने का खर्चा खुद बियर करते हैं, आपके होटल में रुकने का खर्चा बियर करते हैं, आपको वहाँ पे जाना है, आपको कोई भी पैसा देने की आवश्यकता नहीं है।
अगर एम्प्लॉयर पैसा दे रहा है, कैश में दे रहा है, तो वो अलाउंस हो गया। लेकिन एम्प्लॉयर अगर सुविधा दे रहा है, क्या दे रहा है, सुविधा दे रहा है, तो वो आपका क्या कहलाएगा, परक्यूजिट कहलाएगा। क्या कहलाएगा बेटा, परक्यूजिट कहलाएगा। क्लियर हो गया। परक्यूजिट के बाद अगला पॉइंट है आपका, परक्यूजिट के बाद अगला है आपका, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इसके, क्योंकि एक ही स्लाइड में मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कर दूँ, ठीक है। तो इतन, इसके बाद यहाँ से हमारा शुरू होगा कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन, टैक्सेबल कंट्रीब्यूशन, ठीक है। क्या बोला मैंने, taxable contribution, taxable contribution in R P F, bracket में एक्सेस ट्वेल्व परसेंट, एक्सेस ट्वेल्व परसेंट, ठीक है। तो अगर कोई आरपीएफ है, ये आरपीएफ क्या है, देखो आज की क्लास में ही हम चर्चा करेंगे। मैंने आपको प्रोविडेंट फंड के बारे में बताया था, लास्ट क्लास में बताया था कि प्रोविडेंट फंड के बारे में हम दूसरी क्लास में चर्चा करेंगे और आज ये दूसरी क्लास है, तो यानी ये आरपीएफ जो है इसको हम कहते हैं रिकॉर्गनाइज्ड प्रोविडेंट फंड। क्या कहते हैं आपका, रिकॉर्गनाइज्ड प्रोविडेंट फंड, इसके बारे में चर्चा करेंगे, निश्चिंत रहिए, ठीक है। बस आपको नोट करना है। फिर इंटरेस्ट क्या पूछना था, पूछो, अलॉटमेंट तो एक साथ हो जाए, कन्वर्ट करोगे तो आपके डिस्काउंट वाला हो। हम्म। लिखो ज़रा, interest in, interest in excess of nine point five percent, ठीक है, interest in excess of nine point five percent of R P F, ठीक है। अगर बारह परसेंट से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहेगा, जितना भी ज़्यादा रहेगा वो आपका हम टैक्सेबल करेंगे, और अगर उसके बदले हमें कोई इंटरेस्ट मिल रहा है तो कितना टैक्स फ्री रहेगा, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक टैक्स फ्री रहेगा, और नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के बाद आपका क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा।
तो इतना सब जब आप जोड़ेंगे तो आपका बैलेंस क्या आ जाएगा, ग्रॉस सैलरी आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा, ग्रॉस सैलरी। इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं कि खाली इतना ही आपको पढ़ना है, इसके अलावा भी चीज़ें हैं, ठीक है। ये तो मैंने सिर्फ आपको एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट आपको बता दिया है, ठीक है। इसके आगे बहुत इंपॉर्टेंट कि इस ग्रॉस सैलरी से आप लेस करेंगे डिडक्शन। क्या लेस करेंगे बेटा, डिडक्शन लेस करेंगे अंडर सेक्शन 16। क्या लेस करेंगे बेटा, अंडर सेक्शन 16। और इस अंडर सेक्शन 16 में आपको तीन डिडक्शन देखनी है। पहला है section 16 sub section 1, section 16 sub section 2, section 16 sub section 3, ठीक है। तो अगर एक सवाल आता है कि ज़रा बताओ डिडक्शन 16 में कितने पॉइंट आते हैं, तो आप क्या कहोगे कि सर तीन पॉइंट आते हैं, section, sub section 1, sub section 2, sub section 3। जब आप, अ, सब सेक्शन 1 की बात करते हो तो इसको कहते हैं हम लोग स्टैंडर्ड डिडक्शन। क्या कहते हैं हम लोग, स्टैंडर्ड डिडक्शन, ठीक है। और ये स्टैंडर्ड डिडक्शन का जो अमाउंट रहता है वो रहता है आपका 50,000। कितना रहता है बेटा, 50,000 हर बार का रहता है। कितना रहेगा आपका हर बार का, कितना, 50,000, मैक्सिमम 50,000, 50,000 से ज़्यादा नहीं ना, 50,000 से क्या आपका कम, ठीक है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका, अ, सेक्शन 16 सब सेक्शन 2, ये आपका है इंटरटेनमेंट अलाउंसेस। क्या बोला मैंने, इंटरटेनमेंट अलाउंसेस, ठीक है, अलाउंसेस। इसका जो मैक्सिमम लिमिट है वो कितना है आपका, 5,000 है। मैक्सिमम लिमिट कितना है आपका, 5,000 है। बात समझ में आ गई इंटरटेनमेंट अलाउंसेस की। लेकिन एक बात आपको यहाँ पे याद रखनी है कि ये जो आपका सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 है, ये सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलेगा। किसको मिलेगा बेटा जी, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलेगा। यानी अगर कोई प्राइवेट एम्प्लॉय को मिल रहा है तो वो उसके लिए पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। यानी नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए पूरा टैक्सेबल है और गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए क्या है, 5,000 रुपए तक की छूट है, ठीक है, सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 में। और सेक्शन 16 सब सेक्शन 3 में इसको हम कहते हैं बेटा आपका प्रोफेशनल और employment tax, professional and employment tax.
एम्प्लॉयमेंट टैक्स, ठीक है। जितना भी आप पे करेंगे, जितना भी आप क्या करेंगे, पे करेंगे, वो सब आपका माइनस हो जाएगा। इसके बाद इन तीनों को घटाने के बाद आपका जो बैलेंस आएगा उसे हम कहेंगे टैक्सेबल सैलरी। क्या कहेंगे बेटा? टैक्सेबल सैलरी कहेंगे। तो ये फॉर्मेट आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो फॉर्मेट क्या करना है कि जितना भी आपका सब कुछ जो जो आपको मिल रहा है वो सब आप क्या करेंगे, जोड़ेंगे। और घटाने के नाम पे आपको कितना सेक्शन घटाना है? तीन section, section 16 sub section 1, section 16 sub section 2, section 16 sub section 3। अच्छा एक बात बताइए, सेक्शन 16 सब सेक्शन 2 किसके लिए है? सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है? गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए है। क्लियर हो गया। अच्छा आरपीएफ में एक्सेस कितना कंट्रीब्यूशन होगा तब हम टैक्स करेंगे? 12%, याद रखना। और अगर उसी के इंटरेस्ट की बात करेंगे तो कितना रहेगा आपका? 9.5% रहेगा। सर मान लीजिए आरपीएफ कंट्रीब्यूशन सिर्फ आठ परसेंट है तो फिर आपको टैक्स देने की ज़रूरत उसमें नहीं है। सर मान लीजिए 15% है तो 12% तक छोड़ेंगे, बाकी 3% क्या कर देंगे, उस पर हम टैक्स कैलकुलेट करेंगे, यानी वो हमारे टैक्सेबल इनकम में क्या हो जाएगा, जाकर जुड़ जाएगा। बात क्लियर हो गई? इतनी इतनी बात समझ में आ गई। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट आपको और याद रखना है, और वो कुछ पॉइंट क्या है कि सर वो कौन से आइटम है जो हमारे income under the head of salary में टैक्सेबल नहीं होंगे, नहीं होंगे, क्योंकि वो दिए तो रहते हैं, जब आपको पता ही नहीं रहेगा तो फिर आप कंफ्यूजन में आ जाओगे, ठीक है। तो आपका अगला पॉइंट क्या है कि income which are not taxable under the head of a salary, जिसमें सबसे पहला पॉइंट क्या है, लोन फ्रॉम एम्प्लॉयर। भाई लोन फ्रॉम एम्प्लॉयर, आपने पैसा लिया, एम्प्लॉय ने क्या लिया, पैसा लिया किसके नाम पे, लोन के नाम पे। तो एक बात बताओ, लोन तो बाद में हमें चुकाना पड़ता है ना, तो जब आप चुकाओगे तो क्या उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा? आंसर है नहीं सर। एडवांस इनकम पे, एडवांस सैलरी पे आपको टैक्स देना है, लेकिन लोन पर आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके टैक्सेबल इनकम में शामिल नहीं किया जाएगा। बात क्लियर हो गई बेटा। अगला पॉइंट आता है आपका सरेंडर ऑफ सैलरी। अच्छा, सरेंडर ऑफ सैलरी का मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है बेटा कि जैसे मान लीजिए, इसको हिंदी में कहते हैं वेतन का समर्पण। जैसे क्या होता है कि आ, जैसे बिहार में अभी देखो कुछ साल पहले बाढ़ आई थी, आई थी, लोगों ने अपनी एक महीने की सैलरी, 15 दिन की सैलरी, 10 दिन की सैलरी क्या कर दिया था, छोड़ दिया था रिलीफ के लिए। तो जो पैसा आपने छोड़ दिया है तो क्या वो पैसा आप, उस पैसे पे आपको टैक्स देना पड़ेगा क्या?
उस पैसे पे आपको कोई भी टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। यानी अगर किसी सैलरी को आपने समर्पण कर दिया कि भैया जाओ दो महीने की सैलरी हम इस काम के लिए छोड़ दे रहे हैं, इस काम का मतलब जो सरकार कहेगी, ऐसा नहीं कि बदल दो, ना ना, सरकार के बताए निर्देशानुसार अगर आप करेंगे तो, तो फिर उस पर भी आपको टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। फिर अगला पॉइंट है आपका फैमिली पेंशन। ध्यान से सुनिएगा, एक होता है पेंशन और एक होता है आपका क्या, फैमिली पेंशन। ध्यान से सुनिए, कल मैं आपको सैलरी और पेंशन के बारे में डिफरेंस बता रहा था। सैलरी कब मिलती है? जब हम जॉब करते हैं। पेंशन कब मिलती है? जब हम रिटायर हो जाते हैं। तो ठीक उसी प्रकार पेंशन भी दो तरीके की होती है। एक क्या होती है? सेल्फ पेंशन, और एक होती है आपकी फैमिली पेंशन। ध्यान से सुनिएगा, सेल्फ पेंशन का मतलब है कि वो बंदा स्वयं अभी जीवित है, वो एम्प्लॉय अभी क्या है, जीवित है। लेकिन फैमिली पेंशन का मतलब है कि वो एम्प्लॉय जीवित नहीं है, बल्कि उसके परिवार वाले उस पेंशन को क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। उसके परिवार वाले उस पेंशन को क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं। तो उसको हम क्या कहते हैं, आपका फैमिली पेंशन कहते हैं। तो फैमिली पेंशन सैलरी वाले हेड में टैक्सेबल नहीं होता। सैलरी वाले हेड में ये क्या होता है बेटा, टैक्सेबल नहीं होता, बल्कि ये आपका टैक्सेबल होता है अदर सोर्स में। कहाँ टैक्सेबल होता है आपका? अदर सोर्स में, क्योंकि हम लोग सैलरी पढ़ रहे हैं, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, सैलरी पढ़ रहे हैं, तो इसलिए ये यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जाएगा। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया इतनी बात? यानी कहने का मतलब ये है बाबू कि अगर फैमिली पेंशन है, अगर खाली पेंशन है, अगर क्या है खाली पेंशन है, तो आप उसको कंसीडर करो किसमें, income under the head of salary. लेकिन अगर फैमिली पेंशन है तो वो आपका कंसीडर किया जाएगा कहाँ, in the head of other source. कहाँ कंसीडर किया जाएगा बेटा, in the head of other source. बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का? चलो आगे देखेंगे। कहता है salary payable to the partner, salary payable to the क्या, पार्टनर। तो ये आपका किसमें कंसीडर होगा? देखो सैलरी वाले हेड में तो कंसीडर नहीं होगा, बल्कि ये कंसीडर होगा आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन में। ये कहाँ जाएगा आपका, बिजनेस एंड प्रोफेशन में। मतलब सैलरी वाले चैप्टर में इसकी कोई बात नहीं मानी जाएगी, बल्कि इसको कहाँ हम कंसीडर करेंगे, बिजनेस एंड प्रोफेशन में। बात क्लियर हो गई बेटा? चले आगे, एक लास्ट पॉइंट है, कहता है salary payable to the member of parliament and member of assembly.
यानी अगर कोई नेता जो लोग होते हैं, जो संसद वाले लोग होते हैं, नहीं विधायक संसद होते हैं ना, सांसद, तो इनको अगर कोई सैलरी मिल रही है तो वो सैलरी हेड में कंसीडर नहीं की जाएगी। पहली बात तो इनको जो पैसा मिलता है वो सैलरी होता ही नहीं है। अब आप कहोगे सर क्या बात कर रहे हो, हाँ एक बात बताओ, ये जो नेता लोग होते हैं क्या ये किसी के यहाँ जाके काम करते हैं? क्या ये काम करते हैं? किसका काम करते हैं? जनता का। तो जनता क्या उनकी, जनता क्या उनका एम्प्लॉयर है? तो एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर का रिलेशन ही तो नहीं यहाँ इस्टेब्लिश हो रहा है। जब मैं आपको कल सैलरी पढ़ा रहा था तो सैलरी में मैंने क्या बताया था कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का क्या होना चाहिए, रिलेशन होना चाहिए ना। तो ये जो नेता लोग हैं क्या इनके बीच में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का रिलेशन इस्टेब्लिश हो रहा है क्या? आंसर है नहीं सर। तो इसी वजह से ये आपका income under the head of salary में टैक्सेबल नहीं होते बल बेटा, बल्कि ये जितना भी पैसा इन लोगों को मिलेगा, जितना भी पैसा इन लोगों को क्या होगा मिलेगा, ये आपका कहाँ पे टैक्सेबल होगा? आपका अदर सोर्स में ये पैसा क्या होगा, टैक्सेबल होगा। बात क्लियर हो गई बेटा? इसीलिए यहाँ पे लिखा है not taxable in the head of salary, ये नहीं लिखा गया है कि नॉट टैक्सेबल। ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर हो गया पॉइंट। तो अगर किसी ने पूछा कि ज़रा बताओ वो कौन से आइटम है जो income under the head of salary में टैक्सेबल नहीं होते, तो ये पांच पॉइंट आप लिख देंगे। पहला क्या है, लोन फ्रॉम एम्प्लॉयर। दूसरा क्या है, सरेंडर, सरेंडर ऑफ सैलरी। तीसरा क्या है, फैमिली पेंशन। चौथा क्या है, salary payable to the partner. और पांचवा क्या है आपका, salary payable to the member of the parliament या मेंबर ऑफ द असेंबली। बताइए बेटा जी, इसमें कोई समस्या तो नहीं, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है जिसके, जिसका आप लोग काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहे थे, और वो नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, लिखिए ज़रा, सैलरी यानी आइटम ऑफ अ सैलरी। देखिए एक चीज़ जानिए, इन सब पॉइंट को आपको याद रखना है, इन सब पॉइंट को आपको याद रखना है, समझना है कि ये एक्चुअल में है क्या। ठीक है, एक एक बेसिक बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी है। आइए वन बाय वन हमको देखते हैं, इसको देख लेते हैं। इसको हम लोग basic terms of salary chapter भी कहते हैं। क्या कहते हैं आपका, basic terms of salary chapter. तो देखो सबसे पहले आपका सैलरी, ये तो आप जान ही रहे हो कि वेतन होता है। फिर कहता है बेसिक सैलरी या वेजेस। बेसिक सैलरी या वेजेस का मतलब होता है बेटा जिस आधार पे आपको पैसा मिलेगा। लोग कहते हैं ना कि भैया मेरा छप्पन सौ ग्रेड है, लोग कहते हैं कि सर मेरा सत्तावन सौ ग्रेड है, नब्बे सौ, नौ हज़ार ग्रेड है, यानी जो आपका बेसिक पैसा है वो आपका यहाँ पे बताया जा रहा है कि सर इतना तो निश्चित है कि मिलना ही है।
इतना तो क्या है आपका निश्चित है। उसके बाद अगला पॉइंट है आपका एन्यूटी या फिर आपका क्या प्रिंस, अ, पेंशन। एन्यूटी या फिर आपका क्या बेटा पेंशन। तो देखो एन्यूटी जैसे क्या होता है कि जब हम लोग रिटायर हो जाते हैं तो रिटायर होते समय, रिटायर होने के बाद हम लोगों को क्या रिसीव होती है, एन्यूटी रिसीव होती है ना, मतलब एक मुश्त पैसा रिसीव होता है कि नहीं होता है, जिसे आप क्या कहते हो, ग्रेजुटी भी तो कहते हो। लोग कहते हैं पीएफ का पैसा मिल गया, ग्रेजुटी का पैसा मिल गया, या जो हमारा कोई बकाया हुआ पैसा है वो भी हमको मिल गया, या हमने कोई एडवांस लिया था वो पैसा हमारा क्या हो जाएगा, घट जाएगा, पैसा हमारा क्या हो जाएगा, घट जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है annual incretion in the employee, employee recognise provident fund. देखिए क्या होता है कि जैसे, अ, मैंने आपको बताया है कि जब आप प्रोविडेंट फंड की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, प्रोविडेंट फंड की बात करते हो, तो प्रोविडेंट फंड का मतलब ये होता है कि भविष्य के लिए आप पैसा जमा कर रहे हो। इसको हिंदी में कहा जाता है भविष्य निधि। प्रोविडेंट फंड को क्या कहा जाता है, भविष्य निधि। और निधि का मतलब क्या होता है, पैसा होता है ना। निधि मतलब क्या होता है, बचत होती है। तो आप भविष्य के लिए पैसा क्या कर रहे हो बेटा, बचा रहे हो। और इसलिए बचा रहे हो क्योंकि नौकरी करते समय तो आपके पास सैलरी है, लेकिन नौकरी करने के बाद आपको पेंशन मिलेगी। और पेंशन, एक बात बताओ, क्या सैलरी के बराबर ही पेंशन मिलती है क्या? कम हो जाता है पैसा ना। और जब आप बुजुर्ग हो जाएंगे, साठ साल के हो जाएंगे, तो दुनिया भर की, अ, आप लोगों के अंदर, अ, क्या कहते हैं, ज़रूरतें हैं, दुनिया भर की ज़रूरतें हैं। बिटिया की शादी करवानी है, बेटवा की शादी करवानी है, घर बनवाना है, तो इसके लिए क्या चाहिए, पैसा चाहिए कि नहीं? और ये भी तो हो सकता है बीमार हो जाएं हम, उसके लिए भी तो पैसा चाहिए, ठीक है। तो भविष्य के लिए during the period of the service थोड़ा-थोड़ा पैसा क्या किया जाता है, जमा कराया जाता है, और उसी को हम लोग क्या कहते हैं, आपका भविष्य निधि कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा जी, भविष्य निधि कहते हैं। अभी कुछ देर बाद हम इस पे फिर लौटेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आ जाइए। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका क्या कि सर कोई बोनस है, कमीशन है, फीस है, या इंटरिम रिलीफ है, या परक्यूजिट है जो हमें दी जा रही है। फिर इनकेसमेंट ऑफ द लीव, ध्यान दीजिएगा, इनकैशमेंट ऑफ लीव, ये पॉइंट समझिए। इनकैशमेंट ऑफ लीव का मतलब क्या होता है कि जैसे आपको भी पता होगा जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं उनको छुट्टियां दी जाती हैं, बट, साल भर में तीस छुट्टी या चालीस छुट्टी का प्रो-, प्रोविज़न रहता है, वो ले सकते हैं। लेकिन सब सोचो कि अगर वो छुट्टी ना ले तो, वो छुट्टी ना लें तो काम पे जाएं, उनको साठ छुट्टी लेना था लेकिन वो छुट्टी नहीं ले रहे हैं, वो काम पे चले जाएं। तो अगर काम पे जा रहे हैं तो आप एडवांस काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो अगर एडवांस काम कर रहे हो तो उसके बदले आपको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा जी, पैसा मिलेगा। बात समझ में आ गई। इसी को कहते हैं हम इनकैशमेंट ऑफ द लीव कहते हैं। फिर उसके बाद कहता है compensation receive on the retrenchment.
Compensation receive on the retrenchment. Sir ये क्या होता है बेटा जी? जैसे क्या होता है कि आ, हमारी नौकरी दस साल बाकी थी, हमारी नौकरी क्या थी, दस साल बाकी थी, लेकिन हमको दस साल पहले ही निकाल दिया गया, छटनी करा दी गई। होता होता है कि नहीं होता है? नौकरी से आपको निकाल दिया गया। तो अगर आपको नौकरी से निकाला गया है तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि आपको तुरंत अगले दिन से ही, अगले दिन से ही आपको कोई पैसा वैसा नहीं मिलेगा। आपको पैसा दिया जाएगा, जो आपकी बची हुई सैलरी है, आपका दस साल की सैलरी बाकी है तो उसके हिसाब से दस साल का पहले कैलकुलेशन किया जाएगा और फिर आपको पैसा क्या किया जाएगा, दे दिया जाएगा। इसी को हम लोग कहते हैं, आ, क्या कहते हैं, सेवा से छटनी करने पर प्राप्त क्षतिपूर्ति। ठीक है बेटा। अगला पॉइंट क्या है कि सर मान लीजिए, अब देखो यहाँ पे आपको निकाला जा रहा था, यहाँ पे आपको क्या किया जा रहा था, निकाला जा रहा था यहाँ पे, और यहाँ पे आप स्वयं अपने आप से निकल रहे हैं, वॉलेंट्री रिटायरमेंट हो गए। वॉलेंट्री क्या हो गए आप, रिटायर हो गए, आपकी इच्छा नहीं है, अब आप जॉब नहीं करेंगे, तो ठीक है, वॉलेंट्री रिटायरमेंट के केस में भी जो आपकी बची कुची सैलरी होगी वो भी आपको क्या किया जाएगा, दिया जाएगा, कैलकुलेशन किया जाएगा। फिर आपको क्या दिया जाएगा बेटा, कोई पेंशन वेंशन है तो वो भी आपको मिलेगा, ओवर टाइम का जो भी आप काम करेंगे वो भी आपको मिलेगा। ट्रांसफ़र बैलेंस, अब ये देखिए ट्रांसफ़र बैलेंस क्या होता है। ट्रांसफ़र बैलेंस में आपके चार पॉइंट है। कहता है employer contribution, interest on employer contribution, employee contribution और इंटरेस्ट ऑन एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। इसका मतलब ये आपको किसके बारे में समझाना चाह रहा है, ये आपको किसके बारे में समझाना चाह रहा है, पीएफ के बारे में ही समझाना चाह रहा है। ठीक है, ध्यान से समझो, अब पीएफ वाले कॉन्सेप्ट को समझो। तो जब आप पीएफ वाले पॉइंट को समझते हो तो इसमें लिखा क्या है कि various type of the provident fund has to be establish for the protection of the employee. देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, किस लिए एस्टेब्लिश किया गया है, किसके लिए बनाया गया है, प्रोटेक्शन ऑफ एम्प्लॉय। और ये प्रोटेक्शन किस लिए, ये प्रोटेक्शन किस लिए सर, ताकि फ्यूचर में उनको क्या मिले, मॉनेटरी बेनिफिट मिले, जब वो रिटायर हो जाएं अपनी सर्विस से। जब वो अपनी सर्विस से क्या हो बेटा, रिटायर हो, तो रिटायर होने के बाद उनको पैसा मिले अपनी नई जिंदगी को शुरू करने के लिए। ठीक है, तो इस पीएफ की कंट्रीब्यूशन की जब आप बात करते हो, जब आप इस पीएफ के कंट्रीब्यूशन की बात करते हो, तो पीएफ में जो कंट्रीब्यूशन होता है वो एम्प्लॉयर के द्वारा भी होता है और किसके द्वारा होता है, एम्प्लॉय के द्वारा भी होता है। और एम्प्लॉयर ने जो जमा किया है उस पर उसको क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा? उस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पे हम ही को तो इंटरेस्ट मिलेगा। और एम्प्लॉय ने जो स्वयं जमा किया है उस पर भी तो उसको क्या रिसीव होगा, इंटरेस्ट रिसीव होगा कि नहीं होगा। इसी को हम ट्रांसफर बैलेंस भी कहते हैं। बात समझ में आ गई? तो अगर किसी ने पूछा कि पीएफ क्या होता है तो आप सीधा कहना कि sir for the protection of the employee and to provide the to encouragement of the encouragement to the small investment. Clear हो गया बेटा जी, समझ में आ गया। अब यहाँ पर एक पॉइंट और आपको देखना है, इस पॉइंट को अभी कुछ देर बाद डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपको ये देखना है कि प्रोविडेंट फंड होते कितने तरीके के हैं। तो प्रोविडेंट फंड बेटे आपके चार तरीके के होते हैं। कितने तरीके के होते हैं? चार तरीके के होते हैं। पहला होता है आपका रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड, दूसरा होता है आपका पीपीएफ, तीसरा होता है आपका स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड और चौथा होता है आपका क्या, अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। याद करने का तरीका, पहला रिकॉग्नाइज्ड, दूसरा क्या, अनरिकॉग्नाइज्ड, तीसरा स्टैट्यूटरी और चौथा क्या, पीएफ। ऐसे सीक्वेंस से याद करोगे तो याद हो जाएगा। रिकॉग्नाइज्ड, अनरिकॉग्नाइज्ड, स्टैट्यूटरी और पीपीएफ। पीपीएफ का फुल फॉर्म होता है पब्लिक प्रोविडेंट फंड। क्या कहते हैं इसको? पब्लिक प्रोविडेंट, ठीक है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड कहते हैं। बात क्लियर हो गई बेटा, समझ में आ गया। अब देखिए जो स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड होता है, ध्यान से सुनिएगा, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉइयों के लिए होता है। किसके लिए होता है बेटा? ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए होता है। क्लियर हो गया। तो किसी ने पूछा कि स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड किन के लिए है, तो आप सीधा कहोगे कि सर गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए है। रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड और अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में एक अंतर है, सुनना ध्यान से। जिस प्रोविडेंट फंड को कमिश्नर ऑफ incometax, क्या बोला मैंने, commissioner, commissioner of income tax, income tax जिसको मान्यता नहीं देते हैं, कमिश्नर ऑफ incometax जिसको मान्यता नहीं देते हैं, वो आपका अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड होता है। वो क्या होता है आपका? अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड होता है। और जिसको कमिश्नर ऑफ incometax, ध्यान से सुनना, जिसको कमिश्नर ऑफ incometax आपका मान्यता दे देते हैं, वो आपका क्या हो जाता है? रिकॉग्नाइज्ड हो जाता है, जिसे आप प्रमाणित भी कहते हैं। प्रमाणित मतलब क्या? मान्यता मिली है, और अप्रमाणित मतलब जिसमें मान्यता नहीं मिली है। तो अगर मान्यता मिली है तो रिकॉग्नाइज्ड, और अगर मान्यता नहीं मिली है तो क्या हो जाएगा? अनरिकॉग्नाइज्ड। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इतनी इतनी बात समझ में आ गई। और जो ये पीपीएफ होता है, ये जो क्या होता है बेटा? पीपीएफ होता है। पीपीएफ को क्या कहते हैं? पब्लिक प्रोविडेंट फंड। इसमें एम्प्लॉय और एम्प्लॉय का रिलेशन होना जरूरी नहीं है, कोई भी व्यक्ति पीपीएफ ओपन कर सकता है।
कोई भी व्यक्ति क्या कर सकता है, पीपीएफ ओपन कर सकता है। जैसे मान लीजिए मैं जॉब कर रहा हूं तो मेरे लिए रिकॉग्नाइज्ड होगा या अनरिकॉग्नाइज्ड होगा अगर मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं हूं तो, ठीक है। और अगर मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूं तो मेरे लिए क्या होगा, स्टैट्यूटरी होगा। लेकिन अगर सोचो कि मैं कहीं जॉब नहीं कर रहा हूं, मैं खुद का बिजनेस कर रहा हूं, लेकिन मुझे भी तो भविष्य के लिए पैसा रखना पड़ेगा, तो मैं क्या ओपन कर सकता हूं, पीपीएफ ओपन कर सकता हूं। इसीलिए इसका नाम क्या है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड नाम है इसका। बात क्लियर हो गई बेटा, क्या नाम है इसका, पब्लिक प्रोविडेंट फंड नाम है। अब यहां पे कुछ बातें आपको याद रखनी है। देखिए क्या लिखा है, जैसे सबसे पहला पॉइंट है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। तो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन जितना भी आप पीएफ में पैसा जमा करेंगे उस सब पे आपको डिडक्शन मिलेगा। और डिडक्शन कहाँ मिलेगा, सेक्शन 80C में मिलेगा। कहाँ पे, कहाँ डिडक्शन मिलेगा बेटा, सेक्शन 80C में मिलेगा। पब्लिक की बात करोगे तो पब्लिक में भी, पब्लिक में अगर पैसा जमा कर रहे हो तो वहां पे भी आपको डिडक्शन मिलेगा। कहाँ, सेक्शन 80C में मिलेगा। क्लियर हो गया बेटा। और यहाँ पे भी आपको स्टैट्यूटरी में भी डिडक्शन मिलेगा, सेक्शन 80C में मिलेगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? लेकिन जब आप अनरिकॉग्नाइज्ड की बात करते हो, मतलब कोई परिणाम तो मिला नहीं, कोई प्रमाणित तो है नहीं, तो अगर प्रमाणित नहीं है तो क्या कोई डिडक्शन मिलेगा हमको? सर कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? तो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन अगर आप रिकॉग्नाइज्ड में कर रहे हैं तो 80C में, पीपीएफ में कर रहे हैं तो भी 80C में, और स्टैट्यूटरी में कर रहे हैं तो भी आपका क्या 80C में। लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड है तो कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। बात समझ में आ गई बेटा? फिर उसके बाद इंटरेस्ट की बात करो, किसकी बात करो, इंटरेस्ट की बात करो। तो लिखा है देखिए पीपीएफ का इंटरेस्ट क्या है, एग्जेम्प्ट है, इसका भी इंटरेस्ट क्या है, एग्जेम्प्ट है। और यहाँ पे कोई भी टैक्स आपको देने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी टैक्स दे चुके हो अपनी इनकम पे, ठीक है। आप ऑलरेडी इनकम पे क्या दे चुके हो, टैक्स दे चुके हो। लेकिन अगर हम इसकी बात करें, ध्यान से सुनिए, इसमें लिखा है any interest earn in excess of 9.5 percentage is added to the salary until until the 9.5 percentage rate is a obsolete. देखो अगर आपको याद हो तो मैंने यहाँ पे आपको एक पॉइंट समझाया था जब आपको आ, कैलकुलेशन करा रहा था। देखो ये वाला पॉइंट देखो, देखिए यहाँ पे मैंने ये नोट करवाया था कि नहीं करवाया था, ये देखो इंटरेस्ट वाला, यानी अगर 9% से कम है तो आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर 9% से ज़्यादा है तो फिर आपको क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। ये पॉइंट समझ में अब आया कि नहीं आया?
पॉइंट आया समझ में? ठीक है, अगला पॉइंट देखिए यहाँ पे। फिर ये तो हो गया आपका एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। अब बारी किसकी है बेटा? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की। तो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो 12%, क्या लिखा है, 12% तक आपको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन 12% से जैसे ज़्यादा होगा फिर आपको क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, जितना ज़्यादा आप दें, जितना ज़्यादा आपका कंट्रीब्यूशन हो रहा है एम्प्लॉयर की तरफ से। क्लियर हो गया बेटा? पीपीएफ में कोई एम्प्लॉयर है नहीं तो कोई टैक्स देने की ज़रूरत है नहीं। रे-, अ, सरकार अपने आप को थोड़ा ना टैक्स देगी, कि देगी सरकार अपने आप को टैक्स? नहीं देगी। यहाँ पर भी आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, एम्प्लॉयर का वो कंट्रीब्यूशन है। ठीक है बेटा, बात इतनी समझ में आ गई। फिर विड्रॉ अमाउंट की बात करते हैं तो विड्रॉ अमाउंट में आपका सारा पैसा क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा विद द कंडीशन। यहाँ पे आपका पैसा एग्जेम्प्ट रहेगा, यहाँ पे भी आपका पैसा क्या रहेगा, एग्जेम्प्ट रहेगा। लेकिन अनरिकॉग्नाइज्ड में कुछ बातें आपको याद रखनी है। अनरिकॉग्नाइज्ड में कुछ बातें आपको क्या करनी है बेटा, याद रखनी है। कैसे, देखिए ज़रा ध्यान से। अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आरपीएफ, यूआरपीएफ। देखिए यहाँ पर जब आप पैसा विड्रॉ करेंगे तो पैसा जो आप विड्रॉ कर रहे हैं वो किसका किसका करेंगे भैया, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन का भी तो करेंगे, है ना। किसका करेंगे, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, और आपका किसका, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन और किसका, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन में जो पैसा रहेगा, मतलब जो शेयर ऑफ एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन रहेगा, उस पे आपको कोई भी टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है, उस पे आपको कोई भी टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। ज़रा ये लाइन पढ़िए क्या लिखा है, कहता है employer contribution and interest are contributed are taxable under the heading of the income tax from the income under the head of salary. Employee contribution are not taxable. ध्यान से सुनिए क्या लिखा है, employee contribution are not taxable but employee contribution interest, employee contribution interest ये आपका टैक्सेबल होगा। ये आपका क्या होगा, टैक्सेबल होगा under the head of other source, under the head of other source. बताओ समझ में आया कि नहीं आया? एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन और एम्प्लॉयर पे employer contribution interest, employer कंट्रीब्यूशन क्या बेटा, इंटरेस्ट, ये दोनों आपका क्या होगा, टैक्सेबल होगा। किस हेड में, सैलरी वाले हेड में। किस हेड में आपका, सैलरी वाले हेड में। मतलब अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में जो आपका पैसा रहेगा वो चार भागों का, चार भागों में हम बांटेंगे। पहला एम्प्लॉयर और दूसरा क्या, एम्प्लॉय। एम्प्लॉय में भी कितने हो जाएंगे, दो, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन और एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन का इंटरेस्ट। तो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन पे तो आप ऑलरेडी टैक्स दे चुके हो, तो दोबारा टैक्स देने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप ऑलरेडी टैक्स वहाँ पे दे चुके हो। कहाँ दे चुके हो, ये देखो, ये देखो एट्टी सी में हमको कोई डिडक्शन मिली थी क्या? जब हमको एट्टी सी में कोई डिडक्शन नहीं मिली थी, इसका मतलब हमने उस पर टैक्स दिया होगा कि नहीं दिया होगा? हमने उस पर क्या दिया होगा, टैक्स दे दिया होगा, ऑलरेडी पेड। इस पर टैक्स तो हमने क्या कर दिया, ऑलरेडी क्या बेटा, पेड है ना, ऑलरेडी क्या है, टैक्स पे कर रखा है। हाँ, इस पे एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन जो इंटरेस्ट वाला है वो आपका अदर सोर्स में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। बताओ समझ में आ गई बात इतनी? हाँ, एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन रहेगा चाहे इंटरेस्ट का रहेगा, दोनों टैक्सेबल होगा under the head of the salary. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं? अब देखो इस क्वेश्चन को, ये जो आपका अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को चलिए सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को क्या करते हैं हम लोग, सॉल्व करते हैं। इसको हम अगली स्लाइड में लेकर जाते हैं। देखिए क्वेश्चन पढ़िए ज़रा ध्यान से। क्वेश्चन कहता है कि from the following information provide the Mister Gopal calculate the tax annual of recognise provident fund. क्या क्या है इसमें, कहता है सैलरी कितना है बेटा, पाँच हज़ार पर मंथ है। फिर कहता है कमीशन ऑन सेल कितना है आपका, दस हज़ार है, वो भी किस रेट पे, फिक्स रेट पे। फिर कहता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू आरपीएफ कितना है, चौदह परसेंट। अच्छा कितने परसेंट तक की छूट थी, बारह परसेंट तक थी। सर कैसे कैलकुलेट करेंगे अभी बताता हूँ, काहे परेशान हो। इंटरेस्ट की बात बताओ, इंटरेस्ट कितना है आपका, अठारह हज़ार, वो भी कै परसेंट पे, आठ परसेंट पे है। किस पे है आपका, आठ परसेंट है, लेकिन छूट कै परसेंट तक थी, नौ दशमलव पाँच परसेंट तक थी। क्या इसको आप कंसीडर करेंगे फिर इनकम में, इनकम कैलकुलेशन में कंसीडर करेंगे? आंसर है नो सर। आइए कैलकुलेट करना आपको सिखाते हैं। तो देखिए आपकी बेसिक सैलरी हम कैसे लिखेंगे, हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, देखिए लिखेंगे हम calculation of taxable salary, taxable salary, ठीक है। पहला क्या है बेटा आपका? बेसिक। तो बेसिक कहता है पाँच हज़ार पर मंथ, तो साल भर का कितना हो गया? पाँच हज़ार गुणे बारह, यानी बारह पंचे क्या हो गया? साठ। फिर कहता है कमीशन, तो बेटा कमीशन जोड़िए, कमीशन कितना हुआ आपका? दस हज़ार, फिक्स रेट पे है ना, तो दस हज़ार हमने यहाँ पे लिख दिया। फिर कहता है आपका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टू आरपीएफ कितना परसेंट है? चौदह परसेंट। ध्यान से सुनना, मैंने आपको एक पॉइंट छोड़ दिया था, ये वाला, ये वाला पॉइंट छोड़ दिया था ना। अब देखो इस पॉइंट का काम समझो, क्या लिखा है? सैलरी फॉर पीएफ। क्या लिखा है बेटा? सैलरी फॉर पीएफ। अक्सर बच्चे गलती यही करते हैं कि उनको पता ही नहीं रहता कि हमको कितना कंट्रीब्यूट करना है। इसको हाईलाइट करके आप लोग लिखिएगा सैलरी फॉर पीएफ। और कैसे लिखेंगे? देखिए जब आप सैलरी फॉर पीएफ कैलकुलेट करेंगे तो आपको चार बातें याद रखनी है। पहला क्या है? बेसिक सैलरी। दूसरा क्या है बेटा? डियरनेस सैलरी। तीसरा क्या है? सेल ऑफ कमीशन, वो भी किस रेट पे? फिक्स रेट पे। किस रेट पे बेटा? फिक्स रेट पे। और चौथा पॉइंट क्या है बेटा? डीए, वो भी किस पे? Under the terms of employment. ये बातें आपको याद रखनी है। तो प्रोविडेंट फंड में सैलरी का कितना मीन्स है? चार मीन है। पहला क्या है? बेसिक। दूसरा क्या है? डीए, सॉरी डीएस। तीसरा क्या है? सेल ऑफ कमीशन। चौथा क्या है आपका? डीए, वो भी डीए कौन सा? Under the terms of employment. मान लीजिए खाली आपको डीए दिया है लेकिन under the terms of employment नहीं दिया, तो अगर नहीं दिया तो फिर आपको शामिल भी नहीं करना है, और अगर under the terms of employment दिया है तो आप शामिल करेंगे। क्लियर हो गया बेटा? अब जैसे इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हमें कैलकुलेशन करना था तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिखेंगे सैलरी फॉर पीएफ, नोट है ये, वर्किंग नोट है, सैलरी फॉर पीएफ। तो कितने पॉइंट हमें चाहिए थे भाई? हमें कितने पॉइंट चाहिए थे? चार। पहला क्या था? बेसिक सैलरी। तो बेसिक सैलरी हमारी कितनी हो गई? साठ हजार। क्या हमारे पास कोई डीएस है? डियरनेस सैलरी है क्या? सर नहीं है। क्या हमारे पास कोई कमीशन है? और वो भी फिक्स परसेंटेज वाला, खोजो, ये देखो कहाँ है, ये रहा, है ना, फिक्स रेट है ना, तो कितना, ये भी जोड़ देंगे हम यहाँ पे फिक्स परसेंटेज वाला। क्या हमारे पास डीए है क्या? चेक करो, वो भी अंडर द टर्म्स वाला है क्या डीए? कहीं डीए दिख रहा है आपको?
नहीं सर। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे? नील। यानी ये कितना हो गया आपका? सत्तर हजार। तो सत्तर हजार का कितना परसेंट? चौदह परसेंट जो कंट्रीब्यूट हुआ है। ठीक है, तो करो यहाँ पे calculation, fourteen percent of seventy thousand, fourteen percent of क्या? सेवेंटी थाउजेंड। कैलकुलेटर कहाँ है भाई? तो कितना आएगा जरा निकालो, सत्तर हजार का चौदह परसेंट नौ हजार आठ सौ। तो क्या सर नौ हजार आठ सौ पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा? आंसर है नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें से हम लेस करेंगे क्या? बारह परसेंट। क्या बताया था कि बारह परसेंट से ज्यादा रहेगा तभी तो टैक्स होगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे? बारह percent of seventy thousand exempt. ठीक है बेटा, तो कितना आएगा? सत्तर हजार का बारह परसेंट कितना आ गया? चौरासी सौ। अब माइनस करो तो आपका टैक्सेबल अमाउंट कितना आ गया? चौदह सौ। टैक्सेबल अमाउंट कितना आ गया आपका? चौदह सौ। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया। इंटरेस्ट हम नहीं लिखेंगे क्योंकि ये कितना परसेंट है, कितना परसेंट है? आठ। लेकिन हमको एग्जेम्प्ट लिमिट कितनी पता थी हमारी? नौ थी ना, नौ दशमलव पाँच थी ना। तो क्या इसको शामिल करेंगे? आंसर है नहीं सर, इसको हम शामिल नहीं करेंगे। ठीक है बेटा, तो अब जरा टोटल बताइए कितना आएगा आपका, टोटल जोड़ लीजिए, साठ हज़ार प्लस दस हज़ार प्लस चौदह सौ, यानी यहाँ पे कितना आ जाएगा? इकहत्तर चार सौ। तो ये आ गई आपकी क्या? ग्रॉस सैलरी। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है बेटा, अब इसके आगे हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे और अगली क्लास में हम अलाउंसेस के बारे में सीखेंगे। आप अपना फीडबैक, आप अपना राय नीचे कमेंट करके दे सकते हैं। नोट्स को लेने के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ पे आप हमारे कोर्सेज को बाय करके बाकी अन्य लेक्चर अपने आप क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए ख्याल रखिए आप सभी अपना, मुझे इजाज़त दीजिए, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय महादेव।